Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। सो वीकेंड स्पेशल वीडियो है। इस वीडियो में डिटेल हम निफ्टी का एनालिसिस जानने वाले हैं, मंडे स्पेसिफिक लेवल्स और ट्रेड्स की बात करेंगे एंड साथ साथ ब्रॉडर मार्केट का आउटलुक क्या है, पोजिशनली हमें मार्केट में क्या दिखता है, ये जो अपमूव आ रहा है ये कहाँ तक कंटिन्यू रह सकता है, ये कहाँ मार्केट स्ट्रगल करेगी, सारी चीज़ों की डिटेल में बात करेंगे। एंड इसके साथ साथ बैंक निफ्टी का सेम डिटेल एनालिसिस ऑलरेडी आपको दे चुके हैं। बैंक निफ्टी में ऑलमोस्ट हमारे अकॉर्डिंग टॉप लग चुका है मार्केट में। क्यों हमें मार्केट में डिप दिखता है बैंक निफ्टी में, कहां से रिवर्सल आपको प्ले करना है बैंक निफ्टी में, ये डिटेल उस वीडियो में डिस्कस किया। अगर आपने अभी तक बैंक निफ्टी का एनालिसिस नहीं देखा है जरूर जाके देख ले, बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज़ें बन रही है वहाँ पे, तो उसे बिल्कुल मिस ना करें। इस वीडियो में सिमिलर निफ्टी का डिटेल एनालिसिस होगा, लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दे। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले इंट्राडे क्या हुआ मार्केट में और हमने क्या डिस्कस किया था वो देखते हैं। और ये एक न्यू ट्रेंड लाइन दिख रही है आपको, ये भी बताएंगे एग्जैक्टली क्या है ये ट्रेंड लाइन। ओपनिंग की बात करें, स्लाइटली गैप डाउन ओपनिंग हुई, मॉर्निंग में एक डिप भी आ रहा है। देखो डिप में हमने आपको बताया था, एक रेंज बताई थी ऑलमोस्ट 17,500 से 17,600। मॉर्निंग में क्या होता है, डिप आ रहा है लेकिन ऑलमोस्ट 17,500 के आसपास से मार्केट में एक शार्प बाउंस बैक आता है। और ये आरबीआई की पॉलिसी का टाइम भी था, पॉजिटिव था कि कोई रेट हाइक नहीं हुआ आरबीआई पॉलिसी में, और इसी वजह से मार्केट में एक सडन रैली आई। अब देख लो बहुत सडन रैली ऑलमोस्ट 17,500 से और 17,600 तक विद इन 10 मिनट्स आ जाते हैं। वहाँ थोड़ा टाइम मार्केट स्ट्रगल करती है, लेवल्स थे क्योंकि ये दोनों, यही दोनों इंपॉर्टेंट लेवल्स थे हमारे। मेजर सपोर्ट 17,500 उसने परफेक्टली वर्क किया और मेजर रेजिस्टेंस 17,600। उसके बाद डिफाइंड ये था कि अगर 17,600 का ब्रेकआउट मिलेगा तो आपको कॉल्स में एंट्री करनी है और मार्केट में पॉजिटिव मूव देखने को मिलेगा। लेकिन मार्केट ने दो बार ब्रेकआउट ज़रूर दिया, लेकिन दोनों ही बार ये ब्रेकआउट फेल हुआ, दोनों ही बार हमें यहाँ इन ट्रेडों में एसएल लेना पड़ा है। देखो जो चीज़ सामने है वो हम आपके साथ शेयर करते ही हैं। हमने सेटअप में डिफाइन किया था 17,600 के अब कॉल में एंट्री, कॉल में एंट्री मिली है, कंफर्मेशन के साथ मिली है, लेकिन दोनों बार एसएल हिट हुआ है तो हम वो क्लियरली आपके साथ शेयर भी कर रहे हैं। लेकिन एसएल की कंडीशन क्या है, जैसे ही कैंडल लेवल के बिलो क्लोज है आपको एग्जिट हो जाना है। सेकेंड टाइम भी मार्केट लेवल के बिलो क्लोज हुई, यहाँ भी आपको एग्जिट हो जाना था। तो काइंड ऑफ दो बार ये ट्रेड मिला, लेकिन निफ्टी में दोनों ही बार ये ट्रेड फेल हुआ। हाँ, बैंक निफ्टी में गजब का ट्रेड था, 100% प्रॉफिट भी मिला हुआ सिंगल ट्रेड में, लेकिन निफ्टी में ऐसा नहीं था। हाँ, एक चीज़ हुई है मार्केट में कि अब एक न्यू ट्रेंड लाइन बन गई है और इस पर मार्केट बार बार सपोर्ट ले रही है। तो कौन सी ये ट्रेंड लाइन है और एग्जैक्टली अब मंडे क्या करना है, क्या लेवल्स है, क्या सेटअप है, वो डिटेल में डिस्कस करेंगे। और देखो हम सब कुछ आपके साथ ट्रांसपेरेंटली शेयर करते हैं। एसएल हिट हुआ है, बहुत रेयरली ऐसा देखने को मिलता है। तो ये तो हो चुकी है मार्केट थर्सडे की, लेकिन अब आगे क्या मंडे क्या सेटअप होगा, क्या लेवल्स होंगे, क्या ट्रेड्स होंगे, वो डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले पोजिशनल आउटलुक देख लेते हैं कि ब्रॉडर मार्केट में हमें क्या दिखता है और नेक्स्ट वीक मार्केट का ट्रेंड क्या रह सकता है। तो उसके लिए पोजिशनल चार्ट पे चलते हैं हमारे वन डे टाइम फ्रेम पे। तो ये देखो, ये हमारा निफ्टी का वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट है। पहली चीज़ हमने क्लियरली आपको क्या बताया था, इस ट्रेंड लाइन का जब ब्रेकआउट मिला था तब हमने आपको बता दिया था मार्केट हमारे लिए यहाँ से बुलिश है, क्लियर कट बुलिश मार्केट देखने को मिल रही है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। सिंपली आपको दिख रहा है बुलिश मार्केट है, बहुत अच्छी रैली देख चुके हैं, ऑलमोस्ट यहाँ से 500 पॉइंट्स की रैली आ चुकी है। निफ्टी में आप देखेंगे ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद 500 पॉइंट्स की रैली आ चुकी है। लेकिन अब क्या, अब एक चीज देखो आप, कंटिन्यूस लोअर साइड से तो गजब की रैली आई है, लेकिन मार्केट में अगर आप देखोगे लोअर हाइज बन रहे हैं, लोअर हाइज बन रहे हैं, यानी इसका क्या मतलब है कि जो भी बाउंसेज आते हैं उस बाउंस में हम प्रीवियस बाउंस के हाई को ब्रेक नहीं कर पा रहे। आप यहाँ पे देख लीजिए, ये जो बाउंस था उसमें यहाँ पे टॉप लगा, सेकेंड टाइम जो बाउंस आया उसमें यहाँ पे टॉप लगा, तो ये जो लेवल है इससे लोअर है, दिख रहा है आपको। उसके बाद फिर लोअर लेवल से एक बहुत गजब की रैली आई, उसमें टॉप यहाँ पे लगा, ये फिर से इस लेवल से लोअर है। यहाँ पे जो रैली आई वो 17,800 तक आई थी, फिर भी आप देख रहे हो ये भी इससे लोअर है। और इनफैक्ट यहाँ तो हमने आपको बताया ही था, पहली चीज़ यहाँ से बाउंस आएगा तो इस बाउंस में आपको 17,800 पे पुट्स में एंट्री करनी है, यहाँ से दोबारा रिवर्सल करेगी मार्केट और फॉल करेगी, क्लियरली ये डिफाइन किया था। और आप देखिए मैजिकली मार्केट ने वहाँ भी वर्क किया है। तो अगर आप ब्रॉडर मार्केट में भी लेवल्स को फॉलो करोगे ना तो आप बड़े ट्रेंड्स कैच कर पाओगे। बिल्कुल टॉप पे हमने एग्जैक्टली 17,800 पे रिवर्सल बताया था आपको और वहाँ से गजब का फॉल आया था, 1000 पॉइंट्स का ऑलमोस्ट हमने यहाँ पे फॉल देखा था। लेकिन यहाँ मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, मार्केट में लोअर हाइज बन रहे हैं, यानी ओवरऑल स्ट्रक्चर मार्केट का अभी भी वीक है। जब तक मार्केट 17,800 के अबव क्लोजिंग नहीं देगी, यहाँ से बाउंस एक्सपेक्टेड था इस ट्रेंड लाइन से, लेकिन मार्केट का जो ओवरऑल ट्रेंड है वो अगर बुलिश होना है मार्केट को, उसके लिए 17,800 के अबव क्लोजिंग देनी पड़ेगी। अभी मार्केट 17,600 पे है, यहाँ तक इजीली रैली आ सकती थी। बैंक निफ्टी में भी हमने बात की थी, निफ्टी में भी हमने बात की थी, बैंक निफ्टी में ऑलमोस्ट टारगेट्स भी आ चुके हैं, निफ्टी में थोड़ा बहुत दूर है 17,800 से, लेकिन फिर भी क्योंकि हमारा बैंक निफ्टी का टारगेट आ चुका है इसलिए कोरिलेशन की वजह से अब यहाँ हम निफ्टी में भी बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं है। एक तो टारगेट छोटा सा रह गया है और सेकेंडली हमारा बैंक निफ्टी रेजिस्टेंस पे आ गया, उसके बिना निफ्टी भी ज़्यादा रैली कर नहीं पाएगा। इसीलिए हम कह रहे हैं कि अब मार्केट में हम बुलिश नहीं है। अब मार्केट में देखो टॉप हो सकता है इस बार 17,700 के आसपास लग जाए, 17,750 के आसपास लग जाए, एग्जैक्ट लेवल नहीं है, लेकिन वो 17,800 के बिलो ही लगेगा, तभी ये लोअर हाई का पैटर्न कंटिन्यू रहेगा मार्केट में। तो नेक्स्ट वीक क्या देखना इंपॉर्टेंट होगा, एक चीज, कभी भी मार्केट 17,800 के अबव क्लोज हो जाएगी तो आपको बुलिश हो जाना है, ये चीज सिंपली ध्यान रखनी है। और सेकंड चीज, अभी हमें मार्केट में क्या एक्सपेक्टेड है कि मार्केट 17,700 या 750 के आसपास मैक्स यहाँ तक दिखती है, इसके आसपास से रिवर्स करेगी और दोबारा हमें फॉल देखने को मिलेगा। ये मार्केट में हमें एक्सपेक्टेड है, ये रेजिस्टेंस है और ये कहाँ से आ रही है, ये लोअर हाई से आ रही है। तो इसलिए ओवरऑल व्यू पॉइंट अब सेल ऑन रैली की मार्केट है, स्पेशली 17700, 17650, यानी अपसाइड देखो बहुत लिमिटेड है, करंट लेवल से ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स ही है। फॉल बड़ा आ सकता है लोअर साइड, डायरेक्टली पहला सपोर्ट 17400 पे है। कहाँ से रिवर्सल आएगा ना, इसके लिए आप सिंपली बैंक निफ्टी से कोरिलेट कर लो। जब आपको बैंक निफ्टी 41300 के आसपास मिले ना, उसी टाइम निफ्टी का भी टॉप लगेगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ब्रॉड आउटलुक क्लियर है, लेकिन इतने बड़े लेवल्स पे इंट्राडे ट्रेड्स बनेंगे नहीं, तो इंट्राडे किन लेवल्स पे ट्रेड करना है, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है, वो सेटअप क्या है, वो डिस्कस कर लेते हैं। पहले चार्ट्स पे, फिर ऑप्शन चेन पे बात करेंगे। अब देखो पोजिशनली मैं कह रहा हूँ सेल ऑन रैली की मार्केट, लेकिन इंट्राडे में मार्केट लोअर लेवल से अच्छे बाउंसेस दिखा रही है और एक ट्रेंड लाइन है वो मार्केट को अच्छा सपोर्ट दे रही है। तो एग्जैक्टली क्या सेटअप है, पहली चीज़ ये ट्रेंड लाइन मार्क करनी है। अब ट्रेंड लाइन एक बार कहाँ से बनी है वो भी दिखा देता हूँ, थोड़ा जूम आउट करके आपको। ट्वेंटियथ ऑफ मार्च से ये ट्रेंड लाइन स्टार्ट होती है। यहाँ पहली बार ट्रेंड लाइन पे मार्केट ने सपोर्ट लिया था, फिर वहाँ से गजब की रैली, उसके बाद जब ये trend line lower side break हुई तो फिर एज अ रेजिस्टेंस का भी वर्क कर रही है और वहाँ से बड़े बड़े फॉल्स भी देखे हैं। अब रिसेंटली दोबारा मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट किया, यहाँ पे देखो एज अ रेजिस्टेंस का वर्क कर रही थी, फाइनली ब्रेकआउट मिला, तो अब ये trend line as a support का वर्क कर रही है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं जिन पे इन ट्रेंड लाइन ने वर्क किया। हर बार जब भी टेस्ट हुई है या तो सपोर्ट का वर्क किया या रेजिस्टेंस का, तो जब तक मार्केट इसके अबव है मार्केट पॉजिटिव है, जैसे ही ये ब्रेक होगी मार्केट में मेजर फॉल आएगा। पहली चीज़ ट्रेंड लाइन मार्क करनी है, किन पॉइंट्स को कनेक्ट करके बनी है वो मैंने आपको दिखा दिया। 5 मिनट टाइम फ्रेम का ये चार्ट है। अब एग्जैक्टली यूज़ कैसे करना है और मंडे का सेटअप क्या है वो डिस्कस कर लेते हैं। चलिए उस पर आ जाते हैं, जूम कर लेता हूँ चार्ट को थोड़ा। सो, पहले लेवल्स की बात करते हैं। इमीडिएट सपोर्ट 17600 के आसपास ही क्लोजिंग आई है, इमीडिएट सपोर्ट है। उसके बाद ट्रेंड लाइन का लेवल ऑलमोस्ट आ रहा है 17570। तो मार्केट में हम बेरिश तभी होंगे इंट्राडे डिप के सिनेरियो में जब 17570 ब्रेक होगा तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है। 17500 आपका टारगेट होगा। बहुत ही क्लियर सिंपल ट्रेड। मंडे कभी भी मार्केट 17570 को ब्रेक करे, कंफर्मेशन के साथ पुट्स में एंट्री, ये आपका टारगेट होने वाला है। सिंपल क्लियर। अपसाइड देखो रेजिस्टेंस क्या है 17650, उसके बाद 17730 तक ही लेवल डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि लगता है यहीं पे ऑलमोस्ट मार्केट का टॉप बन जाएगा। रैली भी आएगी ना तो यहाँ पे ऑलमोस्ट मार्केट का टॉप बन जाना चाहिए। तो अपसाइड एक बार आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं, अगर 17650 का ब्रेकआउट मिले तो एक बार आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं। इनफैक्ट 17730 भी नहीं, मैं आपको एग्जिट पॉइंट देता हूँ 17700, ये एक मेजर रेजिस्टेंस है। अब ठीक है, तो ट्रेड थोड़ा समझ लीजिए, 17,650 का ब्रेकआउट मिले, कॉल्स में एंट्री, लेकिन 17,700 एग्जिट पॉइंट और रिवर्सल का भी पॉइंट होगा। यहाँ से दोबारा आप पुट्स में भी एंट्री कर सकते हैं और उसमें आपका एसएल होगा 17,730। चार्ट्स पे सेटअप क्लियर है, दो पुट्स के ट्रेड, रैली को सेल कर रहे हैं, लोअर साइड ब्रेकडाउन मिला ट्रेंड लाइन का तो भी पुट्स में एंट्री मिल रही है। लेकिन क्या ऑप्शन चेन इन चीज़ों को वैलिडेट कर रही है, ये भी देख लेते हैं। अब ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग देखें ना, 17,600 पे वैसे क्लोजिंग तो आई है, लेकिन मार्केट यहीं पे रेजिस्टेंस बता रही है। बहुत ज़्यादा हुआ ही अभी नहीं है, वीकेंड था क्योंकि लॉन्ग वीकेंड था। 94,000 हुआ है call side, put side 68,000, तो एक डिसेंट गैप मिल जाता है 26,000 का। तो इसलिए स्लाइटली रेजिस्टेंस है 17,600 पे, लेकिन जैसे ही मार्केट इसके अबव ओपन होगी ये चेंज होता हुआ दिखेगा वही आपको। और इसके बाद जो क्लियर रेजिस्टेंस है वो है 17,700 पे, क्योंकि आप ओआई देखिए 63 लाख का ओआई है, call side put side only 12,000 का, तो एक डिसेंट गैप है मोर देन 50,000 ओआई का। तो 17,700 एक क्लियर रेजिस्टेंस है जो मैंने आपको चार्ट पे भी बताया कि वहाँ से आप रिवर्सल प्ले कर सकते हैं और इसका एसएल होगा 17,730 लेवल। सपोर्ट की बात करूं, सपोर्ट 17,500 पे है, डिसेंट ओआई है, 94,000 put side, call side 48,000, तो यहाँ भी ऑलमोस्ट 46,000 का गैप मिल जाता है। तो रेंज है 17,500 से 17,700। एक्सट्रीम्स में आप रिवर्सल प्ले कर सकते हैं, यानी 17,500 पे आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं और 17,700 पे आप पुट्स में एंट्री कर सकते हैं। दोनों का एसएल 30 पॉइंट्स का, यहाँ पे आपका एसएल होगा 17,470। सिंपल क्लियर सेटअप। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें।